उत्राखन एक्स्प्रेस में आप सभी का बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ में आवंदी उत्राखन में ठोस भू कानुन को लेकर लगातार उत्रही मांग के बीच पे मुख्यमंत्री पुशकर सिंग्धामी ने बड़ा फैसला लिया है मुख्यमंत्री ने राज्जु से बाहर के व्यक्तियों द्वारा उत्राखन में एक क्रशी भूमी की खरीद पर रुक लगा दी है एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं उत्राखन में मून लिवास हो या भू कानून इन दोनों मुद्दों पर सियासत करम है इस सब के बीच बड़ा सियासी कदम उठाते हुए मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने बाहरी व्यक्तियों द्वारा राज्जे में किर्शी भूमी की खरीद पर रुक पर तत्काल पुर्भाव से रोक लगा दी है भूमी खरीद की अनुमती देने का डियम का अधिकार भी फ्रीज कर दिया गया है अब 12 सितंबर 2003 के बाद उत्त्राखंड में रह रहा कोई भी व्यक्ति यहाँ पर किर्शी भूमी नहीं खरीद सकेगा सियन धामी का कहना है कि भूक कानूल बनाने के लिए राज्ये सरकार द्वारा हाई पावर कमेटी गठित की गई है जब तक ये कमेटी अपनी रिपोर्ट नहीं दे दे थी तब तक रोक बरकरार रहेगी देखे मैंने माई 2023 में केबिनिट में इस बात की तब भी हमने पहल की थी और एक निर्णय तब ही लिया था इसल उत्तराखंड में अभी तक किर्शी भूमी डियम की अनुमती के बाद खरीदी जा सकती थी इन पर होटल रिजोर्ट खड़े कर दिये लेकिन मुख्यमंतरी के इस आदेश के बाद अब जमीनों की बेताहशा खरीद फरुक्त पर रोक लग गई है खोड़ा धैरिया चाहिए दिरे दिरे चीज़े ठीक हो रही है और हम उस और आगे बढ़ रहे हैं हम ऐसा भी नहीं चाहते कि जल्दी में कोई ऐसा निरने हो जाए जो आगे बहुशे पर इसका दुस्परभाव पड़े है वहां के लोगों को नुकसान हो तो बहुत सारी चीज़ी हमको सोच समझ कर आगे बढ़ानी होंगी अब मांग करने का अलग विशे है लेकिन जब सरकार काम करती है तो सरकार सभी पहलों पर नजर रखते हैं और फिर आगे चलके बहुशे में कोई दिक्कत ना है बहरहाल साफ है उतराखन में अगले आदेश तक अब कोई भी बहारी व्यक्ती फिर्शी भूमी नहीं खरीच सकेगा हाला कि इस आदेश में अभी कई चीज़ें इस पश्ट होना बाकी है लेकिन इतना तैह है कि मुख्यमंतरी के इस मास्टर स्ट्रोक से भूमाफियाओं में हरकम मचा हुआ है वही ओने पोने दामों में खरीदी जा रही पाहर की बेश कीमती जमीने भी संरक्षित हो सकेंगी न्यूज 18 के लिए देहरादून से सुनील नप्रभाद की रिपोर्ट राचे में क्रशी और बागवानी के जमीन की खरीद फरोक्त पर सरकार ने ब्रेक लगा दिया है अब क्रशी बागवानी के जमीनों की भूमाफियाओं की कबजे में नहीं हो सकेंगे और ननिताल के पंगूट, खुप्रपताल और मुक्तेश्वर, भीनताल, रामगर पे पिछले कई सालों से लगतार क्रशी और बागवानी के जमीने बिक रही है जिस पर रिजोट और साथी होटल भी बनाये चार रही है आलात यहां तक है कि पहाडों में सरकारी जमीनों को भी इनकी आर मिले कर भी चजा रहा है और उन पर बाहरी लोग कबसा कर रही है कई स्थानों पर विशेश धर्म के लोगों ने क्रशी भूमी की आकरती भूमी दिखा कर उस पर कारोबार खड़ा कर दिया है और जिले के तराई वाले इलाकों में तो बड़े पैमाने पर कॉलोनिया भी काती जा रही है और जो और लोग है इसमें जो इसकी भूमी को जो खरीद फरोग्त करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा कारी करेगा कि इस पर रोग लगाई जाए साल दोहसार चौबिस सियासी लिहाज से उत्राखन के लिए खास रहने वाला है उत्राखन में इस साल यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट लागू होने जा रहा है इसके साथी उत्राखन यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट की पहल करने से लेकर उसे लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा साल दोहजार चोबिस यासी लिहाज से काफी महत्व पूर्ण रहने वाला है या यू कहें कि ये साल धामी सरकार के लिए चुनोती पूर्ण रहने वाला है इस साल लोकसभा चुनाव होने हैं तो उसके ततकाल बाद निकाय चुनाव की चुनोती भी सामने होगी कैबिनेट विस्तार का मुद्दा भी बना रहेगा भू कानून और मुल निवास दो बड़े मुद्दो का सरकार को हल खोजना होगा राज्य अंदोलन कारियों को सरकारी नौकरी में 10 फिसदी शैतिज आरक्षन विद्हेक भी लंबित पड़ा हुआ है उत्राखंड के युनिफॉर्म सिविल कोर्ड पर देश भर की नजरे ठीकी हुई है मुख्य मंतरी का कहना है कि चुनोती बहुत हैं लेकिन जनता के हित में जो भी फैसला लेना होगा सरकार पीछे नहीं हटेगी चुनोतियां और प्रदेश की जनता के आसिरबात से हमारे आधनी प्रभान मंतरी मुदिजी के मारजसन एइसवर की करपा से सभी चुनोती कुन जो हमारे मुद्दे रहे हैं चुनोती कुन बिसय रहे हैं हाला कि इन सब मसलों पर फैसले लेना इतना भी आसान नहीं होगा सियासी नफा नुकसान भी देखा और तोला जाएगा बीचेपी भी मानती है कि उसे 2024 से बहुत उम्मीदे हैं चाहे UCC हो या भू कानून सरकार ने जनता से जो भी बाइदे किये हैं उनको जरूर पूरा किया जाएगा बाहराल कई और मसले हैं 2024 में सरकार जिन पर आगे भढ़ते हुए दिखेगी फिर चाहे मानसखंड मंदिर माला मिशन हो रिशी केस कनपरियाग रेल प्रोजेक्ट हो या फिर इन्वेस्टर समिट के बाद राज्य में नई अध्योगी करांती की शुरूआत हो 2024 इन सब के लिए माईलिस्टोन साबित हो सकता है न्यूजेटीन के लिए देहरादून से सुनील नप्रभाद की रिपोर्ट उत्राखन में एक बार फिर से कोविट संक्रमन का खत्रा मंडरा रहा है शनिवार को 77 साल के बुज़र्ग के कोविट पॉजिटिव आने के बाद में अध्दून अस्पताल में एड्मिट 72 साल की महिला के रपोर्ट कोविट पॉजिटिव आई है दोनों मरीजों की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है ऐसे में कोविट के नए वेरियंट JN.1 की पहचान के लिए दोनों संक्रमित मरीजों के सैंपल को जिनों सिक्वेंसिंग के लिए भीज़ जिया गया है स्वास्ता सचिफ का कहना है कि सियम भामी लगातार कोविट पर लगातार फीडबाक ले रही है अरिद्वार में बीज़ेपी के पूर्मू मंडल उपाध्याक्षिय की सोसाइट से संसनी मच गई है और रविंद्र चौधरी ने अपने घर में लाइसेंसी रिवालवर से खुद को गोली मारती गटना ज्वालपूर कोथवाली शेत्र के नाखनगर की है सोसाइट के सूचना पर पोलिस मौके पर पहुँची और शब को पोस्मोटम के लिए भीज़ लिया गया पोलिस को कोई सोसाइट लोड परामत नहीं को गई है बताया जा रहा है कि कुछ दिनों से परिशान चल रहे थे तो इनकी लाइसेंसी जो असला है उससे नोंने स्वेम को हेडशाट लिया है और बॉड़ी हमने अभी जीडी भीज़ दिया जो फैमली है वो अभी बहुत दुखवे है तो इस टाइम पर हम लोग ज्यादा पूश्टाश नहीं कर रहे पर दीरे-दीरे करके उसके फोन रिकॉर्स वगएरा निकालेंगे और जैसे जो भी रीज़िक पता चलेगा उसके आज़िए देहरदून के प्रेम नगर में 28 दिसंबर को हुए सड़क हादिसे के बात में पुलिस वारा सही से जाचना करने के खिलाफ युवाव में आक्रोश है दरसल 28 सिसंबर को दिल्ली नंबर की कार्ट से एक चात्र का एक्सिडेंट हो गया था जो देहरदून के लिज़े अस्पताल में भरती है और उसके हालत नासुक है वही चात्र के दोस्तों का आरूप है कि पुलिस ने सही से जाचना ही किया है और आरूपिको गिरफतार नह ही गई है पुलिस द्वारा सही से जाचना होने है और मुकत्मा सौबस घंटे के अंदर लेखे जानी को लेकर अब युवाओं में आक्रोश भी देखने को मिल रहा है अब करने के बाद वहां थाना देख जो है उन्होंने फिर कांट को पंजिकरित किया था कांट संक्या 257 बटा तेई से सर प्रेम नगर थाना अंतरगन और उसके बाद से सर जो चालक था स्वारवरोड़ा उनको बिठा के थाना में रखा गया लेकिन अंत में कोई कारवाई उन पर की ही नहीं गई धारा जो है 308, 279 और 338 के अंतरगर धारा लिखवाई धारा हुई थी 257 में पर अंत में उनको छोड़ दिया गया तिली नंबर की गाड़ी थी जिससे इनका एकसिडेंट हुआ था और इनका कहना था कि हमारी तहरीर पे मुकदमा उस समय नहीं किया गया था बेरहर मुकदमा पंजिकित कर लिया गया और इसमें मेरे द्वारा भी बेचेक से बात की किये और इसमें प्रायर्टी के अधार पर भी बेचना की जाएगी और रही बात तो जो इनोंने सिकायत किया इस सिकायत को सस्पी सरकेस हम अच्छे रखा जाएगा और सर ने जो भी इसमें जिसको भी जान देंगे जांच कराने के बाद इसमें किलियर हो पाएगा कि गल्ती किसकी है श्रीनगर में गुल्दार का अतंक लगतार बढ़ता जा रहा है शाम धलते ही गुल्दार सडक पर दिखाई देने लगता है बीच सडक पर गुल्दार घूम रहा है और काट सवार ने गुल्दार का वीडियो बनाया है वहीं गुल्दार के आतंक से देश्चत का माहौल है लोगों ने वन वभाग से गुलदार को पकड़नी की माल की है और केंद्र सरकार द्वारा लाए चारा है हिट एंड रन के नए कानून को लेकर कई राच्वे में ट्रक ड्राइवर्स और ट्रांस्पोर्ट आपरेटर्स द्वारा चक्का जाम किया गया देरादूर में भी नए कानून के विरोध में ट्रांस्पोर्टर्स का प्रदर्शन रहा दिन भार रोडवेस बस, सिटी बस और साथी विक्रम ऑटो के भी चक्का जाम पोड़ी से लोग खासा परिशान रहे प्रास्पूर्टर्स ने तीन दिन की हर्ताल का आवाहन किया है हरिद्वार में भी हर्ताल का खास असर देखने को मिल रहा है नई कानून के विरोध में आटो टैक्सी और साथी रोडवेस बसों के पहिये भी थम गए है नई साल पर हरिद्वार पहुंचे हजारों यात्रियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा दिन भर यात्रियों को बस स्टेंड और रेलवे स्टेशन पर घंटों इंतजार करना पड़ा वोई सवारी ना मिलने पर यातरी अपना सामान लेकर इधर से उधर घूमते हुए नसराए दस साल की सजार पांच लाग रुपे जुर्मानिका प्रावदान है उसके विरोध में आज हर्ताल की गई है चक्का जाम किया गई रामनगर में भी रोडवेस बसों के हर्ताल रही जिससे की यातरी को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा नए में एमवी एक्ट के तहत में और जो विरोध देखा जा रहा है उसके चलते लोग हर्ताल कर रहे हैं रोडवेस ड्राइवर्स का कहना है कि सरकार जिस तरह का कानून लेकर आई है उससे बड़ी गारी चलाने वालों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है कि एक घंटा हो गए आप है अब बहुत वह से खड़े हैं हमें बहुत दिक्कत हो रही है बस भी हतालोर कि आज बहुत दिक्कत है कि कानून वाप्स लिया जाए और जो भी नया कानून बनाना है तो इसको एक जनता के हित में और चालकों के हित में देखके सही अच्छे तर नए साल के पहले दिन ननिताल में परटकों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा बसुकि हरताल के विशे से सरोवा नगरी आये सहलानियों को वापस जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा वहीं परटकों ने टैक्सी वालों पर बनवाने किराया वसुने का भी आर अब एक एक कैप वाला एक एक तीन तीन हजार पर चार चार जार पर माग रहा है अब जो टोरिश टाइब है वो क्या करेंगे इस वो कैसे जाएंगे अपने घर तो इधर आप नहीं रोड़ वेज में देख रहे हैं यह हमारी यूनियन से कोई भी रिलेटेट नहीं है हमारी इनकी गाड़ी इधर खड़ी है जो 200 रुपए पर सीट जो निर्दारित या गया है उसी में यहां पर से जा रही है नहीं वो नैनिताल की अगर गाड़ी है तो उसमें अब डाम चार्ज हम लेते हैं तो यहां से फिर भेजते हैं उसका 16 रुपए रेट है 800 जानेगा और 800 आनेगा अगर अबिलेटी नहीं होती है और चलिए पहाड से जुड़ी हुई दस बड़ी खबरे आपको दिखाते हैं फटफट अंदास में हैं सेस्क्रपोरे से चार अलग-अलग तसकरों को करीब 12 ग्राम हिरोईन 252 ग्राम 405 लीटर तक्षी शराब के साथ दिरखबार किया उतरकाश्री के डुंडा रेंज के धाते गाओं में पशुपाल्खों में गुलदार के देश्चत देखने को मिल रही है जंगल में चर रही एक गाय पर गुलदार में हमला कर लिया अल्मोडा में UKD ने मोल लिवास भुकानून और गैर से इस्थाई राजस्थानी को लेकर गांधिर पार्क में धर्ना दिया और सरकार के खिलाफना लिवासी के कॉंग्रस कारेकरताओं ने बनारस और चंपावत की घ्थना के विरोध में बीजेपी का पुतला फुका और कहां कि बीजेपी शासन में महिलाए पूरी दर्व से असुरक्सित हो पिथोरागर्ण में हर कोट छील से इस्थानी गाउ को पेचल देने के मांग देश कोने लगी है दियम से मिलने पहुंचे ग्रामीरों ने पानी नहीं मिलने पर आंदोलन की चेताफी देगरी मिना इस साल के पहले दिन लोग नवदूर्गा मंदिर के साथ में ही सिद्ध पीठ मंदर दर्शन के लिए पहुंचे और मास एक तुछाली और संपुप्धी की काम देश साल के मौके पर पिथोरागर्ण उद्योग व्रभाक ने एक कैलेंडर जारी क्या है इस मौके पर डियम दिना चूशी ने कहा कि लोगों को उद्योग लगाने में हर पर दिश्वर में इसने तिचारों धामों के शीतकालिन पढ़ाव पर स्वामी अभी मुक्तेश्वरा नर्सरस्वती शीतकालिन ज्यात्रा पर निकले थे जिनके स्तमापन जिसका समापन क्या क्या है पागेश्वर में ठर्ण में लोगों को विमार करना जुद कर दिया अस्पताल के ओपेडी आज़्टों के पार पहुँच गई है तेजजीन से बुखार सरदी, बदंदर्द और अस्थमा के रोग्डियों के संध्याबर रही है उतरकाशी में नए साल के पहले दिन गंगा भागी रत्धी के संगम तक पर स्वश्टा अभ्यान चलाए गया और साफसफाई के लिए लोगों को जाक्रुट किया गया और हरिद्वार में निरंचुनी अखाड़े के आच्वारे महा मनलेश्वर स्वामी केलाशनन गिरी का 47 वा जन्मदिन धूमधाम से बनाए गया दक्षुनकली पीठ मंदिर में आहिजुत कारेक्रम में बड़ी संख्या में साधूसंत और नीताउर इस्ता लिया और स्वामी केलाशनन गिरी को शुक्कामा एदेरी उत्राखन की पूर्व राजजपाल और यूपी सरकार्न क्यामिन पंत्री बेवी रानी मौर्य उत्राखन की विधास भाध्याक्ष नितु खंडूरी पूर्व मुख्यमत्री तीदर सिंग्रावाद और साती हरिद्वार पहाडों में सूखी ठं का कह जारी है नदी नाले प्राकतिक ज्वने पूरी तरह से जम चुके हैं तस्वीर नीटी घाती के आपको दिखाते हैं जहां पर पहाडों पर बहने वाले ज्वने का पानी जम चुका है दोली नदी की स्तायक नदिया भी जम चुकी है और इत्ता ही नहीं पाले की परत पूरी तरह से पहाड की चूटियों पर जम चुकी है और घाती में सुभा श्याम का टापमान माइनस 10 से 15 डिगी तक पहुछ गया है बहुत ही अच्छा भी हुआ है आपको पूरे प्रकृति के नजारे मिलेंगे हाँ थोड़ी सी आपको समस्या होगी आने में पर आना जरूर चाहिए आपको एक बारी थोड़ी समस्या का सामना करते हुए नए साल के पहले दिन मंदिरों में भी श्रद्धालू का ताता लगा रहा हरिद्वार में हर के पैड़ी पर भी बड़ी संक्या में लोगों ने गंगा इस्तनान कर अपने दिन के शिर्वात के श्रद्धालो ने कहा कि गंगा में स्थान कर नए साल की शिर्वात से उनका पूरा साल अच्छा गुजरेगा नैनिताल में पहुंचे परेटको और स्थानी लोगों ने नैना देवी मंजिर में पुजाशना कि वहें अल्मोडा के जागिश्वर धाम में भी सुभा श्रद्धालो की लंबी कतार देखी गए और साती श्रद्धालो भगवान के दर्षन के लिए दूर दूर से जागिश्वर पहुंचे थे कोड़ द्वार के सद्धबली धाम में भी सुभा से ही शद्धालों की भीर कुमरी देरदोन वन प्रभाग की जाजरा रेंज की जंगल में वन विभाग की और से तयार आनन्द वन परेटकों को खोब लुभा रहा है इक रेपोर्ट आपको दिखाते हैं देरदोन की जाजरा वन रेंज वे परेटन केंद्र आनन्द वन प्राकरतिक सौन्दार इसे भरपूर है बांस, साल और अन्य प्रजातियों के व्रिच इस घने जंगल में परेटकों के लिए तयार किये गए हैं आनन्द वन में पार्क जूले, वुगियाल जर्ना, पत्थरों से बने पहाड और उनसे निकलता हुआ पानी परेटकों को खुब पसंदारा है इसके साथ ही उचे पेडों पर बने ट्रीहट की भी सेलानी खुब तारीफ कर रहे हैं आनन्द वन में पर्याटकों की सुविधा का पूरा खयाल रखा गया है बास के जंगल ने परेटकों के बैटने के लिए आकर्शक सिटिंग व्यवस्था की गई है हाला कि एडवेंचर को लेकर व्यवस्था भी पूरी नहीं हो पाई है इसलिए बन विभाग द्वारा फिलहाल उसे बंद कर दिया गया है अब देखना ही होगा कि कब तक वन विभाग एडवेंचर की सुविधा को चालू कर पाता है ताकि परेटक आनद बन की ओर खीचे चले आए न्यूज़ेटीन के लिए विकास नगर से कुलदीप चोहान की रिपोर्ट रिचकेश के त्रवेणी संगम पर नएज साल की शुरुवात पर फोटो प्रदरशनी का आयशन क्या गया एज़वारान परेटको ने उत्राखन के लेंड्सकेप प्रकतिक स्तुरूत के सौंदरे के नजारों का लुत्व भी उठाया पर उत्राखन के परेटन स्थलो और साती संस्कृति को फोटो के माध्यम से दिखाने के कोशिश की गई थी वहें इस प्रदरशनी को लोगों ने बेहत पसंद किया एक्जिविशन लगी है यह बहुती सुन्दर उत्राखन की ओड से लगी है लेकिन मैं देखनी हूँ है इसमें पूरी दुनिया के फोटोग्राप्स यह सामिन है और बहुती अच्छे तरह से यह फोटोग्राप्स बनाए हैं मैं बहुत-बहुत सुपकामना ही देती हूँ युद्र के समय अपनी भीरता के लिए देश का पहला परमवीर चक्र और शांती काल में एक साथ दो अशोक चक्र जीतने वाली कुमाओ रजिमेंट के लिए आज का दिन बेहत खास है आज कुमाओ रजिमेंट का स्थापना दिवस है और इस अफसर पर बागेश्वर में पुर्व सैनिको और पुर्व सैनिको ने ध्रोंधाम से अपना स्थापना दिवस मनाया है तेहरी जील के आसपास कि शेत्र को परेटन की द्रस्ती से डेफलप करने का टार्गेट खत्म कर दिया जाएगा जल्दी और जिसके तहत पे डोबरा चांटी और पुल के आसपास पी नया बोटिंग पॉइंट लगाने की कारवाई की जा रही है जिससे की डोबरा एक नए टोरिज्म डेस्टिनेशन के रूप में डेवलप होगा जिसमें बोटिंग के साथ में एडवेंचर स्पोर्स की एक्टिविटी भी शुरू की जाएगी जिससे की डोबरा चांट पुल घूमने आने वाले परटकों को नए वाटर एडवेंचर स्पोर्स एक्टिविटी मिल सके गिए जो लोग अपना कारी करते हैं सासी किलों का उनके तोरह भी प्रस्ताव दिये गए जो वहाँ पर जिप लाइंग या बंजी जंपिंग या फिर हट्स बनाने का या ने आयोध्या में श्री राम मंदिर की प्रार प्रतिष्ठा की कारिक्रम की तारिक नस्दीक आ गई है तो वहीं देहरादून के कुम्हारों की कारोबार में तेजी आ गई है क्या है वज़ा एक रेपोर्ट में दिखाते हैं ये है देहरादून की कुम्हार मंडी दिवाली के अलावा यहां कारोबार मंदा ही रहता है लेकिन आजकल यहां दिवाली जैसी रौनक देखने को मिल रही है बज़े है आयोध्या में श्री राम मंदिर के प्रार प्रतिष्ठा का कारिक्रम 22 जन्वरी को अयोध्या में भगवान राम लला की प्रार प्रतिष्ठा का कारिक्रम होगा और इसी के साथ हर घर में दीपक भी जलेंगे इसके लिए कुम्हार बड़े पैमाने पर तैयारी कर रहे है तो नेराम मंदिर की वजह से बहुत ही विकिङे दिवाली की तेरे विकिङे अभी लगा लगाई रहे हैं तो अअच्छा मोर रहेगा, राम का तो बहुत चल रहा है देर असल विश्व हिंदू परिशत और बीजेपी ने भी श्री राम मंदिर के प्राठ पतिस्ठा के कारिक्रम को धुम्धाम से मराने की तैयारी की है इसके लिए बीजेपी जहां एक से पंदा जनवरी तक पाच पास दिये घर घर में बाटेगी वही बीजेपी ने अपने सभी सांसदों को अपनी अपनी लोगसभा में दिये जलाने के लिए कहा है दिवाली के बाद ऐसी रौना कुमार मंडी में भी पहली बार देखने को मिल रही है जब दिये बनाए जा रहे है हर घर में दीप जलाने की तैयारी है दीपोटसव एक बार फिर मनाया जा रहा है क्योंकि राम मंदिर अयोध्या में एक बार फिर से तीपावली का महौल है क्यामर परसन संदीपनेगी के साथ निउसेटीन के लिए धरदून सिभारती सकलानी उन्यार यहां पर वक्त होगे एक छोटे से ब्रेक का आप देखते रहे हैं निउसेटीन